आज के इस वीडियो में हम प्रश्नावली 2.2 का पांचवा, छठा आदि प्रश्न करेंगे। पांचवा प्रश्न क्या है कि जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृत संख्या n के लिए संख्या 6 की पावर n अंक जीरो पर समाप्त हो सकती है, यानी 6 की घात n है वो क्या अंक जीरो पर समाप्त हो सकती है जहां n एक प्राकृत संख्या है। तो आपको पता तो होना चाहिए प्राकृत संख्याएं क्या हैं। तो प्राकृत संख्याएं आप n से लिखते हैं हम प्राकृत संख्याओं को वैसे कैपिटल लेटर, और ये होती है एक दो तीन चार इस प्रकार से ये प्राकृत संख्याएं होती हैं। तो किसी भी संख्या जो कि समाप्त होती हो जीरो पर, उस संख्या में ये जो मैंने लिख रखा है दो और पांच जरूर होते हैं गुणनखंड के रूप में, दो गुणा पांच ये जरूर होता है। चाहे आप दस देखिए, बीस देखिए, तीस देखिए, चालीस, पचास, सौ, हजार, जिसमें भी अंत में जीरो लगा हुआ है उसके आप अभाज्य गुणनखंड करेंगे उस तो उसमें एक बार दो और पांच जरूर आएगा। और जिनमें एक बार दो और पांच आएगा उनमें एक शून्य आता है अंत में। जिसमें दो बार दो और पांच, दो और पांच दो दो बार आते हैं उसमें दो जीरो आएंगे। ये जोड़ा तीन बार आता है तो तीन जीरो आएंगे। अब आपकी संख्या देखिए छह की घात एन, छह की घात एन, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं घातांक के नियमों के हिसाब से दो गुणा तीन की घात एन, अंदर गुणा कर दिया हमने, दो गुणा तीन के रूप में लिख दिया, दो तिया छह, ऊपर घात लगा दी एन, यानी इसके गुणनखंड क्या हुए दो और तीन। अब एन क्या है, एक प्राकृत संख्या, तो अब आप एन का मान एक लेंगे तो ये क्या आएगा दो गुणा तीन की घात ऊपर एक, कोई फर्क नहीं पड़ेगा उससे। एन का मान जब आप दो लेंगे तो दो गुणा तीन ऊपर घात कितनी आएगी दो, तो इनको दो दो बार गुणा करोगे आप, दो गुणा तीन गुणा दो गुणा तीन, घात दो का मतलब जो नीचे संख्या है आधार में उसको दो बार गुणा करना है, दो गुणा तीन। तो ऐसे आप n का मान एक से लेकर और कितना भी ले लें आगे प्राकृत संख्याओं में, क्या इसमें पांच आ जाएगा कहीं पर भी, दो तो है या पांच आ जाएगा, दो और तीन को आप बार बार घात लगा के गुणा करेंगे तो पांच नहीं आएगा। और जब तक पांच और दो का कॉम्बिनेशन नहीं आता है तब तक अंत में जीरो नहीं आएगा। तो आप इसमें लिख देंगे चूंकि इसके अभाज्य गुणनखंड में दो और तीन ही आते हैं, दो और पांच का कोई जोड़ा नहीं आता है, इसलिए यह संख्या जीरो पर समाप्त नहीं हो सकती। अगला देखिए, व्याख्या कीजिए कि सात गुना ग्यारह गुना तेरह प्लस तेरह और सात गुना छह गुना पांच गुना चार गुना तीन गुना दो गुना एक प्लस पांच भाज्य संख्याएं क्यों हैं।
भाज्य और अभाज्य संख्याएं किसे कहते हैं? भाज्य पता होने के लिए आपको अभाज्य का पता होना भी जरूरी है। अभाज्य संख्याएं कौन सी होती हैं? वे संख्याएं जिनके केवल और केवल दो गुणनखंड होते हैं। केवल और केवल कितने गुणनखंड होते हैं? दो गुणनखंड होते हैं, जिसमें एक तो वह संख्या स्वयं होती है और दूसरा उसका गुणनखंड होता है एक। तो जैसे एक कोई भी दो है, इसके दो गुणनखंड होंगे, दो और दूसरा एक, दो एक कम दो, इसमें या तो दो का भाग जाता है या एक का। एक है तीन, तो इसमें एक तीन और इसमें एक एक। उसके बाद में चार, ये नहीं है भाज्य क्योंकि इसका दो दूनी चार, इसके दो गुणनखंड हो गए, दो दो का भाग जाता है, चार का भाग जाता है और इसमें एक का भी भाग जाता है। तो इसके कितने गुणनखंड हो गए? तीन गुणनखंड हो गए। फिर इसके बाद में कौन सी आती है? पांच, इसमें एक का भाग जाएगा और पांच का, इसके दो ही गुणनखंड है। तो ऐसी संख्याएं जिसके केवल और केवल दो गुणनखंड, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं केवल और केवल दो गुणनखंड? आप इसको तो ऐसे भी कह सकते हैं, कई जगह परिभाषा तो ऐसे भी लिखी हुई आती है कि वह संख्या जिसमें खुद के और एक के अलावा किसी अन्य संख्या का भाग नहीं जाता वह अभाज्य संख्या कहलाती है। ये परिभाषा पूरी तरह सत्य नहीं है। तो हम क्या कहेंगे कि ऐसी संख्या जिसके केवल और केवल दो गुणनखंड, ये शब्द क्यों इस्तेमाल किया जाता है? क्योंकि संख्या जो एक है आपकी, वो संख्या एक अभाज्य नहीं होती, क्योंकि इसके इसका एक ही गुणनखंड होता है एक, कोई दूसरा गुणनखंड नहीं होता। तो इसलिए अभाज्य संख्याओं की शुरुआत कौन सी संख्या से होती है? दो से होती है। तो भाज्य संख्याएं कौन सी होंगी? जैसे चार है, छह है, नौ है, जिसमें दो से ज्यादा गुणनखंड होते हैं, यानी जिनमें सामान्य तौर पर कहते हैं वैसे कि एक के और खुद के अलावा किसी अन्य संख्या का भाग भी जिसमें जाता हो। अब ये जो हमारी संख्याएं हैं, ये भाज्य संख्याएं क्यों हैं, ये हमें बताना। पहली संख्या है सात गुणा ग्यारह गुणा तेरह प्लस तेरह। अब ये पूरा एक पद है, जब तक गुणा चलता है तब तक एक ही पद होता है, और ये दूसरा पद है। इन दोनों में क्या कॉमन आ रहा है? तेरह गुणा ब्रैकेट में पहले में क्या बच गया? सात गुणा ग्यारह, फिर प्लस का निशान, यहां तेरह एकम तेरह, क्या बच गया? एक। तो ये आ गया तेरह गुणा सात को ग्यारह से गुणा किया सतहत्तर प्लस एक बराबर तेरह गुणा अठहत्तर। अब अठहत्तर के भी आप चाहो तो और ऐसे अभाज्य गुणनखंड कर लोगे, दो का भाग भी चला जाएगा, तीन का भाग भी चला जाएगा, तो कई संख्याएं बन जाएंगी, लेकिन ये दो ही काफी है हमारे लिए। तो यानी इसके ये जो संख्या हमें दे रखी थी पूरी, इसके कम से कम दो गुणनखंड तो यही हो गए, और इसके अलावा एक तो हमें पता ही होता ही है गुणनखंड सबका। तो जिस संख्या के दो से ज्यादा गुणनखंड होते हैं वह क्या कहलाती है? भाज्य संख्या। तो ये हमारी संख्या क्या है? भाज्य है। दूसरी संख्या देखिए, सात गुणा छह गुणा पांच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक प्लस पांच, ये एक पद है पूरा।
ये दूसरा पद है। इन दोनों में इसमें भी पांच है, इसमें भी पांच है, पांच आ गया कॉमन। यहाँ क्या बच गया, सात गुणा छह गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक प्लस यहां से पांच कॉमन आ गया तो पांच एकम पांच, यह आ जाएगा पांच। इसको आप जब अंदर मल्टीप्लाई करोगे सात छिक बयालीस, आगे देखो एक साथ हो नहीं हो पा रहा तो चार तीय बारह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस एकम चौबीस प्लस एक। अब आप इसको कर सकते हो आसानी से, बयालीस गुणा चौबीस कोई संख्या आ जाएगी, उसमें आप एक जोड़ेंगे तो पांच गुणा और फिर एक दूसरी संख्या आ जाएगी, यानी और एक इनका एक गुणनखंड होता ही है, यानी इसके भी कितने गुणनखंड है, दो से ज्यादा गुणनखंड है, और दो से ज्यादा गुणनखंड जिनके होते हैं वह क्या होती है, एक भाज्य संख्या होती है। तो इसलिए ये दोनों संख्याएं क्या है, भाज्य संख्याएं हैं। सातवां प्रश्न भी हम यही कर लेते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख देख सकते हैं सातवां प्रश्न। प्रश्न बड़ा है, उत्तर छोटा है। किसी खेल मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है, गोल घेरा है, गोल चक्कर। इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को 18 मिनट लगते हैं, जबकि इसी मैदान का एक चक्कर लगाने में रवि को 12 मिनट लगते हैं। मान लीजिए वे दोनों एक ही स्थान और एक ही समय पर चलना प्रारंभ करें करके एक ही दिशा में चलते हैं, कितने समय बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे। यानी वो एक गोल चक्कर में जहां से शुरुआत करते हैं एक ही साथ शुरुआत करते हैं, लेकिन रवि क्या है 12 मिनट में एक चक्कर लगाता है और सोनिया 18 मिनट में एक चक्कर लगाता है। तो ये हमें ये बताना है कि जो शुरुआत में जहां से उन्होंने उन्होंने दौड़ना शुरू किया था वहां वो एक स्थान पर दोबारा कब मिलेंगे, कितने मिनट के बाद मिलेंगे। तो ऐसे सवालों में हमें एलसीएम ज्ञात करना होता है। क्या ज्ञात करना होता है, एलसीएम। तो आसान सा आप लिख देना कि सोनिया को एक चक्कर लगाने में 18 मिनट का समय लगता है तथा रवि को एक चक्कर लगाने में 12 मिनट का समय लगता है। फिर आप एलसीएम निकाल लेना, किसका, 18 का और 12 का। क्या निकालना है आपको, 18 का। आप एक साथ भी निकाल सकते हो एलसीएम, एक और दूसरा तरीका होता है, या आप अलग अलग गुणनखंड करके भी निकाल सकते हो इसको, या एक साथ करके भी निकाल सकते हो, जैसे भी। दो का भाग दिया, दो निम अठारह, फिर तीन का भाग दिया, तीन तिया नौ, फिर तीन का भाग दिया, तीन एकम तीन। बारह का देखो, दो छिकी बारह, दो तिया छह, तीन एकम तीन, क्या आगे अठारह के गुणनखंड तो आगे दो गुणा तीन गुणा तीन, और बारह के गुणनखंड आगे दो गुणा दो गुणा तीन। तो इनका एलसीएम, एलसीएम क्या गया, इसमें दो एक बार है, इसमें दो दो बार है, जिसमें ज्यादा बार होगा वही लिखा जाता है एलसीएम में। इसमें तीन दो बार है, इसमें तीन एक बार है, जो ज्यादा बार है वही लिखा जाएगा। क्या आ गया, दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस। छत्तीस मिनट के बाद वे दोनों वहीं मिलेंगे जहां से उन्होंने शुरुआत की थी। और ऐसा ट्रिक से करना चाहो तो आप देखो, वैसे दसवीं कक्षा में की में तो आपको जैसा उत्तर पूरा लिखना पड़ेगा, एग्जाम में आता है तो, लेकिन आप अगर इसकी ट्रिक अपनाना चाहें तो क्या है, जैसे सीधा से है, आप प्रश्न में देखिए कि सोनिया को लगती हैं 18 मिनट और रवि को लगती हैं 12 मिनट। तो आप ऐसा दिमाग में चित्र बनाइए कि यहाँ से कोई एक मैदान है और वहां से उन्होंने दौड़ना शुरू किया है।
तो देखिए रवि है बारह मिनट, एक चक्कर बारह मिनट में, दो चक्कर बारह दूनी चौबीस, तीन चक्कर बारह तिया छत्तीस मिनट में। रवि तीन चक्कर छत्तीस मिनट में लगाता है और सोनिया एक चक्कर अठारह मिनट में, दूसरा चक्कर अठारह दूनी छत्तीस, यानी जैसे ही छत्तीस मिनट होंगी रवि के तीन चक्कर पूरे हो जाएंगे और सोनिया के दो चक्कर पूरे हो जाएंगे और वो उसी स्थान पर मिलेंगे एक दूसरे से जहां से उन्होंने शुरुआत की थी। उम्मीद करता हूं आपको ये प्रश्न समझ में आए होंगे। अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.